नमस्कार। महाराष्ट्र में NCP कांग्रेस शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन की फाइनली उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। अब कांग्रेसी नेताओं ने मलाईदार मंत्रालयों को लेकर के एक बार फिर से महाराष्ट्र की राजनीति में हड़कंप मचा करके रख दिया है। कांग्रेसी नेताओं का कहना है कि उनके विधायक और मंत्रियों को उनके कोटे के जो भत्ते मिलने चाहिए थे वो भी उद्धव सरकार नहीं दे रही है। सारे के सारे जो मलाईदार मंत्रालय हैं वो NCP को सौंप दिए गए। कांग्रेस की तरफ से पहले भी शरद पवार और Uddhav Thackeray पर आरोप लगाए जा चुके हैं। कांग्रेस का कहना था कि पहले से ही NCP प्रमुख शरद पवार और शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray ने कांग्रेस को अलग थलग करने की रणनीतियां बनाई। शरद पवार और Uddhav Thackeray ने मिलकर के सारे फैसले लिए। कांग्रेस सत्ता में शामिल जरूर है, लेकिन कांग्रेस के हाथ में कुछ भी नहीं है। और यही कारण रहा कि शिवसेना के खिलाफ कांग्रेस ने बीएमसी चुनाव में तीसरा मोर्चा खोलने का ऐलान कर दिया है और कांग्रेस ने अपने जिताऊ उम्मीदवार तलाशने भी शुरू कर दिए हैं। कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि कांग्रेसी नेताओं ने एक बार फिर से महाविकास अघाड़ी गठबंधन में अपना हक लेने के लिए आवाज उठाना शुरू कर दिया है, जिसमें मलाईदार मंत्रालयों को लेकर के एक बार फिर से उद्धव सरकार में मंथन करना पड़ेगा। और यदि कांग्रेस के हाथ में मलाईदार मंत्रालय नहीं आते हैं तो आप मानकर चलिए कांग्रेस महाविकास अघाड़ी गठबंधन से अलग होगी। फिलहाल NCP कांग्रेस शिवसेना के पास 162 का आंकड़ा मौजूद है, लेकिन यदि कांग्रेस महाविकास अघाड़ी गठबंधन को झटका देती है तो आप मानकर चलिए NCP और शिवसेना 145 का बहुमत वाला जादुई आंकड़ा नहीं जुटा पाएंगे, जिसकी वजह से महाविकास अघाड़ी गठबंधन की सरकार गिरना तय है। लेकिन बीएमसी चुनाव को लेकर के कांग्रेस की तरफ से जैसे ही तीसरे मोर्चा खोलने का ऐलान किया गया तो शिवसेना में खलबली मच गई। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने भी शिवसेना को मात देने के लिए अब जाल बिछाना शुरू कर दिया है। कांग्रेस किसी भी हालात में अब NCP और शिवसेना पर भरोसा नहीं कर पा रही है। जिस तरह से महाविकास अघाड़ी गठबंधन का निर्माण होने के समय Sonia Gandhi की कसम लेकर के इस महाविकास अघाड़ी गठबंधन का निर्माण किया गया था, उस Sonia Gandhi की शपथ को लेकर के खुद Sonia Gandhi ही इस महाविकास अघाड़ी गठबंधन से अलग होने का ऐलान कर सकती है, क्योंकि जिस तरह से बीएमसी चुनाव को लेकर के जो घमासान मचा है शिवसेना और कांग्रेस के बीच में, उससे लग नहीं रहा कि कांग्रेसी नेता अब ज्यादा समय Uddhav Thackeray और शरद पवार के साथ बिता पाएंगे। लेकिन जिस तरह से NCP ने बड़ी कार्रवाइयां की है, उसमें NCP के नेता हैं एक नवाब मलिक, उनकी तरफ से बयान आया है कि जो भारती सिंह को गिरफ्तार किया गया है ड्रग्स मुद्दे को लेकर के, उसमें भारती सिंह को गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए था, यानी कि फिल्म वाले जो लोग हैं उनको किसी को गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए था। इस तरह के सवाल अब NCP नेता जो नवाब मलिक हैं उनकी तरफ से उठाए गए हैं। कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि टीआरपी घोटाले को लेकर के या फिर ड्रग्स मामले को लेकर के जो शिकंजा ED और NCB की तरफ से उद्धव सरकार पर कसा गया है, उससे शिवसेना में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि शिवसेना के विधायक भी अपने राजनीतिक करियर को लेकर के अब चिंतित दिखाई पड़ रहे हैं। उद्धव सरकार का विरोध महाराष्ट्र में बढ़ गया, जिसकी वजह से हिंदुत्व के सिद्धांत कहीं ना कहीं शिवसेना छोड़ चुकी है और इन्हीं सिद्धांतों के आधार पर उन्होंने उनके विधायकों ने जो जीत हासिल की थी, अब उनसे दूरी बनाना अब शिवसेना के विधायकों को काफी महंगा पड़ेगा और इसलिए आरएसएस के इशारे पर अब कहीं ना कहीं शिवसेना के कई विधायक बगावत कर सकते हैं। इस तरह की खबरें राजनीति के गलियारों से निकल रही है। इसके अलावा अजीत पवार को लेकर के तो आपको ज्ञात ही होगा कि आए दिन नई नई खबर आ रही है। NCP प्रमुख शरद पवार अपनी बेटी सुप्रिया सुले को राजनीति में आगे बढ़ाना चाहते हैं, जिसकी वजह से अजीत पवार शरद पवार से नाराज चल रहे हैं। अजीत पवार के बेटे पार्थ पवार ने तो गृह मंत्री से मिलकर के पहले से ही सुशांत सिंह राजपूत केस को लेकर के उद्धव सरकार पर सवाल उठाए थे। अब फिर से NCP नेता अजीत पवार और बीजेपी नेताओं के बीच में नजदीकियां बढ़ने की बातें हैं वो सामने आ रही है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने शिवसेना को मात देने के लिए जो जाल बिछाया है उसमें अब शिवसेना कहीं ना कहीं फंसती हुई साफ दिखाई पड़ रही है। हिंदुत्व के सिद्धांतों को लेकर के बीजेपी बीएमसी चुनाव में उतर चुकी है। इसके अलावा बीएमसी और उद्धव सरकार के जो भ्रष्टाचार के खुलासे हुए हैं, जो भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, उन मुद्दों के साथ अब बीजेपी बीएमसी चुनाव में उतर चुकी है। देवेंद्र फडणवीस की तरफ से तो पहले भी अगले 1-1.5 महीने में महाराष्ट्र की जनता को एक अल्टरनेटिव सरकार सौंपने का ऐलान कर दिया गया था और उस ऐलान को लेकर के जिस तरह से शिवसेना कांग्रेस में दरार बढ़ गई, दोनों पार्टियां अलग अलग हो गई, बीएमसी चुनाव को लेकर के एक बार फिर से दोनों पार्टियां आमने सामने हैं। इन सब मुद्दों को ध्यान में रखें तो कांग्रेस सब ज्यादा दिन महाविकास आघाड़ी गठबंधन में टिकने वाली नहीं है। और वैसे भी जो कांग्रेस के नेता हैं वो NCP और शिवसेना के नेता, विधायक और मंत्रियों से दूरियां बना चुके हैं। ऐसे में भगवान भरोसे ही महाविकास आघाड़ी गठबंधन की सरकार चल रही है। उद्धव सरकार ने जिस तरह से लव जिहाद को लेकर के किसी तरह का कानून नहीं बनाने का ऐलान किया है, उससे कहीं ना कहीं ये साबित हो रहा है कि उन्होंने Sonia Gandhi को खुश करने का एक तरह से तरीका अपनाया है। लव जिहाद के खिलाफ सभी सरकारें जो कानून बनाने का ऐलान कर चुकी है, लेकिन उद्धव सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ कानून ना बना करके ये साबित कर दिया है कि वो Sonia Gandhi को खुश करना चाहते हैं ताकि वो महाविकास आघाड़ी गठबंधन में बनी रहे और Uddhav Thackeray की सीएम कुर्सी है वो बची रहे। लेकिन जिस तरह से तीनों पार्टियों के नेताओं में आपसी दरार बढ़ी है दिनों दिन, उससे लग नहीं रहा कि अब मंत्रिमंडल को लेकर के फिर से जो महाविकास आघाड़ी गठबंधन में जो बवाल मचेगा वो थम पाएगा, क्योंकि मलाईदार मंत्रालयों को लेकर के अब कांग्रेस कड़ा कदम उठा सकती है। जिस तरह से महाराष्ट्र की राजनीति से खबरें आ रही है उसमें अब कांग्रेस आर पार के मूड में है। कांग्रेस या तो अपना हक लेगी या फिर महाविकास आघाड़ी गठबंधन को तोड़ करके Uddhav Thackeray की सरकार गिरा देगी। लेकिन फिलहाल NCP कांग्रेस शिवसेना के महाविकास आघाड़ी गठबंधन में जो बवाल मचा हुआ है उससे महाराष्ट्र की जनता बिल्कुल तंग आ चुकी है। महाराष्ट्र की जनता ने बखूबी ये पूरा तमाशा घर बैठकर देखा है। अरनब गोस्वामी की गिरफ्तारी हो, Palghar में साधुओं की मॉब लिंचिंग हुई हो, या फिर जो Kangna Ranawat का ऑफिस तोड़ा गया हो, या फिर अन्य भी कई ऐसे मामले हैं। NCP में जिस तरह से बॉलीवुड गैंग ड्रग्स के मामले में फंसती हुई दिखाई पड़ रही है, छोटे पर्दे से लेकर के बड़े पर्दे तक सारे के सारे किस तरह से फंसते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, ये महाराष्ट्र की जनता बखूबी देख रही है। और इस NCP की कार्रवाई पर कहीं ना कहीं शिवसेना की प्रतिक्रिया नहीं आना या फिर NCP के नेता जो नवाब मलिक की तरफ से NCP की कार्रवाई को गलत ठहराना, ये पूरा मामला महाराष्ट्र की जनता बखूबी देख रही है, जिसका पूरा असर अगले चुनाव में देखने को मिलेगा। लेकिन अगले चुनाव तक क्या महाविकास आघाड़ी गठबंधन बच पाएगा, ये अब एक बड़ा सवाल महाराष्ट्र में चल रहा है। तीनों पार्टियों के नेता आपस में अनबन कोई कम नहीं कर पाए, तो ऐसे में कैसे वो महाराष्ट्र की भलाई के बारे में सोच सकते हैं। और BMC को लेकर के तो पहले से ही सवाल उठ चुके हैं। कोरोना के दौरान किस तरह से जो BMC फैल रही थी, उद्धव सरकार फैल रही थी, और जिस तरह से महाराष्ट्र की जनता इस पूरे जो तमाशे को घर बैठ करके देख रही है, उससे लग नहीं रहा कि अब Uddhav Thackeray किसी भी हालात में दोबारा सत्ता में आ पाएंगे, चाहे वो BMC में शिवसेना का झंडा फहराना हो या फिर विधानसभा के किसी अन्य चुनाव में। कुल मिलाकर के साफ हो चुका है कि भारतीय जनता पार्टी ने शिवसेना के खिलाफ जो जाल रचा है महाराष्ट्र के अंदर, उसमें अब उद्धव सरकार फंसती हुई दिखाई पड़ रही है। NCP प्रमुख शरद पवार ने कांग्रेस को अलग थलग करने के लिए जो Uddhav Thackeray के साथ मिलकर के रणनीतियां बनाई थी, उसके खिलाफ भी अब कांग्रेसी नेता खड़े हो चुके हैं। संजय निरुपम हो, मिलन देवड़ा हो, इनके अलावा भी कई ऐसे कांग्रेस के बड़े नेता हैं जो पहले से ही Uddhav Thackeray और शरद पवार के खिलाफ आवाज उठा चुके हैं। और NCP प्रमुख शरद पवार तो खुद अपने घर में ही सेंधमारी को नहीं रोक पा रहे हैं। जिस तरह से अजीत पवार के कोटे के 12 से 15 विधायकों का जो अन्य पार्टियों के साथ शामिल होने की चर्चाएं तेज हुई थी पिछले दिनों, उसमें अब कहीं ना कहीं दम नजर आ रहा है। कुल मिलाकर के NCP कांग्रेस शिवसेना के महाविकास आघाड़ी गठबंधन में क्या कांग्रेस अब शिवसेना NCP को तगड़ा झटका देगी या फिर मलाईदार मंत्रालयों को लेकर के कांग्रेस एक बार फिर से महाविकास आघाड़ी गठबंधन की सरकार में बनी रहेगी? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी इतना ही, मिलते हैं अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।